PG LLB 2025 की तैयारी करनी है और पहले ही अटेम्प्ट में क्लियर करना है। अभी आप लोग अगर ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हैं या सेकेंड ईयर में हैं या फिर ड्रॉपर हैं, आप लोगों को मैं यहाँ पर एक ऐसी स्ट्रेटेजी या फिर ऐसा एक डिस्कशन आपसे करने वाला हूँ जिसके अंदर हम लोग ये देखेंगे कि कैसे पॉसिबिलिटी बनती है और कैसे चांसेस ज़्यादा बनते हैं कि हम इस बाकी के बचे हुए टाइम को अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित शर्मा, आप लोगों का क्वांट एंड रीजनिंग एजुकेटर, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों C U T P G L L B का ऐसा एग्ज़ाम है जिस एग्ज़ाम के थ्रू आप लोग देश के जो टॉप कॉलेजेस हैं या फिर यूनिवर्सिटीज़ हैं एलएलबी के लिए, वहाँ से आप लोग जैसे डी यू एल एल बी है, बी एच यू है, जे एन यू है, यहाँ से आप लोग जो है अपना पीजी कर पाते हैं या फिर अपना एलएलबी जो है तीन साल का प्रोग्राम वो आप लोग कर पाते हैं। तो आप किसी भी फील्ड से रहे हो ग्रेजुएशन में, आप लोग एलएलबी कर सकते हैं। एलएलबी करने के बाद में प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों ही सेक्टर के अंदर बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिससे कि आपकी जो लाइफ है, आपका जो पूरा करियर है वो अच्छे से सेट हो सकता है। तो इसे इसको C U T P G exam में क्या है, C U T P G exam को आप लोगों को क्लियर करने के लिए यहाँ पे सी यू टी एग्जाम आपका एक सी यू टी पी जी 2025 का एक एग्जाम होगा जिसके अंदर आप लोगों का जो एलएलबी वाला पोर्शन होता है वो सी ओ क्यू पी इलेवन में आता है। और इस एग्जाम के अंदर आप लोगों को क्या-क्या चीज़ें पूछी जाती हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर आप लोगों को बच्चा चार चीज़ें पांच चीज़ें मिलती हैं, quant, reasoning, computer, general knowledge, English, है ना। और लीगल का भी कोई क्वेश्चन यहाँ पर दिखाई दे सकता है। तो यहाँ पे आप लोगों को जो ये पोर्शन है इसके कुल मिलाकर के 75 क्वेश्चंस मिलते हैं, चार सवाल का एक, मतलब चार नंबर मिलता है एक क्वेश्चन का। तो कुल मिलाकर के अगर पांच सेक्शन है तो एवरेज 15 क्वेश्चन हर सेक्शन से आते हैं। एवरेज 15 का मतलब कहीं से 20 भी आते हैं, 22 भी आते हैं, कहीं से 10 भी आते हैं, 8 भी आते हैं। तो आप ये मान के चलें कि जैसे यहाँ से आप मान के चलो कि यहाँ से आपको 15-15 लगभग 30 क्वेश्चन के आसपास मिल जाते हैं। यहाँ आपको थोड़े से क्वेश्चन एक से बीस मिल जाते हैं, यहाँ से मिलाकर के आपको पंद्रह अठारह क्वेश्चन मिल जाते हैं, है ना, आठ दस क्वेश्चन यहाँ से, आठ दस क्वेश्चन यहाँ से। तो इस तरह से पूरा का पूरा पैटर्न होता है। अब इसके अंदर जो क्वांट आता है बच्चा वो आपका टेंथ लेवल का होता है, टेंथ लेवल तक जो पढ़ा है। लॉजिकल रीजनिंग, बेसिक जो रीजनिंग होती है वो आती है जो सब एग्जाम्स में आती है, कॉम्पिटिशन एग्जाम्स में। अब इसका कोई लेवल तो ऐसा होता नहीं, बट बेसिक लेवल रहता है। इंग्लिश लैंग्वेज में आप लोगों का वोकेब का पोर्शन होता है, कॉम्प्रहेंशन होता है और ग्रामर होता है, है ना। जीएस के अंदर जितना आपका स्टैटिक जीके है वो सारा पोर्शन यहाँ पे कवर अप होता है। और साथ ही साथ में आप लोगों का जो करंट का पोर्शन है, जो कि अभी करंट एक साल का छः महीने का, तो एग्जाम से पहले एक साल का आपको पूरा करंट जो है ये भी पूछता है। कंप्यूटर के बारे में हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और जितने भी डिवाइसेस वगैरह हैं, शॉर्ट फॉर्म्स हैं, वो बेसिक कंप्यूटर की चीज़ें आपको पूछता है। तो पैटर्न ये है, बहुत मुश्किल नहीं है अगर अच्छे से तैयारी की जाए। आप नॉन मैथ के हों, मैथ बैकग्राउंड के हों या किसी भी बैकग्राउंड से हों, आपके लिए सबके लिए एक बराबर तैयारी होती है, कोई बहुत ज़्यादा फर्क यहाँ पे नहीं होता है। तो मैं आपको सिलेबस अगर बताऊं तो इंग्लिश के लिए मैंने आपको जैसा कि बता ही दिया कि ग्रामर आपको पूछता है, कॉम्प्रहेंशन पूछता है और वोकैब का पोर्शन आप लोगों को पूछता है। जनरल नॉलेज में स्टैटिक जीके का पोर्शन होता है और करंट का पोर्शन आप लोगों को देता है।
यहाँ पर रीजनिंग और एप्टीट्यूड में क्या क्या देता है, एप्टीट्यूड में जितने भी टॉपिक्स होते हैं एप्टीट्यूड के वो लगभग सारे ही आते हैं, चाहे आप एडवांस मैथ्स की बात करें चाहे आप अर्थमेटिक की बात करें। रीजनिंग के बेसिक चैप्टर जो होते हैं वो सारे चैप्टर्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ऐसा कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं है, कहीं से भी क्वेश्चन आपको दे देता है। कंप्यूटर के अंदर मैंने आपको बता ही दिया बेसिक जो आपके सॉफ्टवेयर हैं, विंडोज़ हैं, ऑफिस हैं, एक्सेल है, वर्ड है, डिवाइसेज है, कंप्यूटर वायरस है, web browser, website, networks, internet, input output devices, ये बेसिक सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देता है। अब आप लोगों के लिए क्या स्ट्रेटेजी किस तरह से होनी चाहिए कि आप लोग इस बचे हुए आठ महीने के अंदर अच्छे तरीके से इस एग्जाम को फोड़ पाएँ। देखो, सबसे पहला जो फेज होता है ना किसी भी एग्जाम को क्रैक करने का, वो होता है सबसे पहले सिलेबस को समझना। अब सिलेबस में अगर मान लो पाँच सब्जेक्ट हैं तो पांचों के पांचों आपके स्ट्रांग नहीं हो सकते। जो आपका बहुत वीक स्ट्रांग है ना, वहाँ जो बहुत वीक सब्जेक्ट है वहाँ से शुरू करो। हो सकता है किसी बच्चे का क्वांट वीक हो, जो कि ज़्यादातर नॉर्मली होता है। क्वांट से मैंने स्टार्ट किया तो मैंने यहाँ पे जो भी पूरे चैप्टर्स थे उनमें से बेसिक चैप्टर मान लो मैंने कोई उठाया और उस चैप्टर को मैंने पढ़ना शुरू किया। अब पढ़ना कैसे शुरू करना है, अब वो आपका डिपेंड करता है कि आप यूट्यूब क्लासेस देख करके कहीं से करते हो या फिर आप खुद से आपका बेसिक अच्छा है तो आप बुक लेकर के क्वेश्चन प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हो, या फिर आपको अगर कुछ भी नहीं आता, जीरो लेवल पे हो, तो आप लोग कहीं किसी अच्छे बैच को, अच्छे एक फाउंडेशन बैच को ज्वाइन करके वहाँ से आप विद अच्छे तरीके से, बढ़िया सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ना शुरू करते हो। तो तीनों ही ऑप्शन आपके पास में होते हैं। तो सबसे पहले आप लोग ये मान के चलें कि चार से पाँच महीने में आपका सिलेबस कंप्लीशन होता है। उसके बाद में लगभग दो महीने आपके पास में कंप्लीट चीज़ों को रिवीजन करने के होते हैं और लास्ट का एक से डेढ़ महीना जो होता है बच्चा, उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट लगाने होते हैं। मॉक टेस्ट में पहले आप प्रीवियस ईयर पेपर में जो क्वेश्चन आए हैं वो लगाएंगे, उसके बाद में जो मॉडल टेस्ट पेपर होते हैं अच्छे अच्छे टाइप के वो आप लोग लगाएंगे। तो ये सारा का सारा प्रोसेस आपका लगभग आठ महीने का होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आपका बेसिक ठीक ठाक है तो आप किसी यूट्यूब क्लास से या फिर बुक से चीज़ों को पढ़ना शुरू कर सकते हो। बुक्स की पूरी की पूरी किट आपको Adda247 की वेबसाइट पे मिल जाएगी, मैं आपको बता दूंगा कैसे आप ले सकते हो, या फिर बैच वगैरह भी आपको ज्वाइन करना चाहते हो तो क्या क्या प्रोसीजर होते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो ये बेसिक बेसिक जो चीज़ें हैं ये मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे किस तरीके से आप चीज़ों को हैंडल कर सकते हो। तो बच्चा सबसे पहले जो है अपने को कोई भी एक सब्जेक्ट उठा लेना है और उस सब्जेक्ट पे काम करना शुरू करना है। जैसे ही आपकी थोड़ी सी हैबिट बन जाएगी, थोड़ा सा आप यूज टू हो जाएंगे, तो फिर आप नेक्स्ट सब्जेक्ट को लेंगे। करते करते धीरे धीरे आप सभी सब्जेक्ट के ऊपर आ जाएंगे और आप लोगों के सभी सब्जेक्ट जो हैं, मतलब डेली के आप ये मान के चलो कि अगर आप दो घंटे पढ़ने से भी शुरुआत करते हो, है ना, अगर आप कॉलेज गोइंग हो तो आप तीन चार घंटे का समय अगर पूरा निकाल लेंगे लास्ट तक में तो आपको काम बन जाएगा। अगर आप ड्रॉपर हैं तो फिर तो आपके पास और चीज़ें नहीं है, तो आपको इसमें ही अपना टाइम इन्वेस्ट करना है। तो आप ये मान के चलें कि अगर चारों पांचों सब्जेक्ट आप डेली एक एक घंटा पढ़ना शुरू कर देते हैं, चार से पाँच घंटे का अगर आपका जो है स्टडी प्लान रहता है। उसके बाद में आपका रिवीजन, यही चार पाँच घंटे में आपको रिवीजन करना रहेगा। और वो रिवीजन भी कैसे करना है वो मैं आपको थोड़ा टाइम बाद फिर से एक वीडियो दे करके बता दूंगा। आपको बल्क में रिवीजन करना है, मान लो बीस चैप्टर है तो चार चार चैप्टर का रिवीजन पहले आपने कर लिया, फिर आपने नेक्स्ट टाइम जब रिवीजन किया तो दस दस चैप्टर का दो बार किया, फिर आपने फाइनली जब एग्जाम आ गया तो सभी के सभी चैप्टर का एक साथ रिवीजन किया। तो इस तरह से जो चीज़ें हैं वो सारी की सारी यहाँ पर चलने वाली हैं, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पे बुक्स लेना चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूँ कि बुक्स आप कैसे इसको ले सकते हो। बुक्स यहाँ पे अगर आपको लेनी है तो आप एक काम करना, Adda247 गूगल पे आप लिखेंगे, पहली जो वेबसाइट आएगी यहाँ पे आप जाएंगे, ऑल कोर्सेज पे आप जाएंगे, यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम पे अगर आप जाते हैं, लॉ एंट्रेंस पे जाएंगे और यहाँ पे CUET LLB पे जाएंगे। इसमें आपने क्या किया, बुक्स पे क्लिक किया तो ये आपको यहाँ पर किट मिलेगी, इस पे ओके करके जो भी डिटेल्स वगैरह हैं वो भर देना। डिस्काउंट कूपन कोड जो आपको यहाँ पर लगाना है वो आप लोगों को ये कूपन कोड यूज़ करना है, जिससे इसमें आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाता है। अगर आप किसी बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो बैच के लिए आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पे महापैक का ऑप्शन होता है। ये 3 ईयर लो का महापैक है। 3 ईयर के जितने भी अपने एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो एलएलबी हो या आपका कोई और एग्जाम हो, एमएससीईटी हो, 3 ईयर लो प्रोग्राम के सारे बैचेस पूरे कंप्लीट ईयर के लिए आपको एक ही पैक में मिल जाते हैं। आपको पूरे throughout the year revision batches, practice batches, सारे बैचेस आपको आगे इसके वाले जो है इसी के अंदर इंक्लूड मिल जाएंगे। अभी आप इसको आजकल में अगर लेते हो तो आपको डबल वैलिडिटी यहाँ पर मिलेगी, है ना। जैसे पहले 4 महीने की वैलिडिटी अगर मिलती थी तो अब आपको डबल वैलिडिटी यानी कि 8 महीने की वैलिडिटी मिलेगी। तो ये बहुत ही बढ़िया महापैक होता है। 6 महीने का लेते हो तो बार, अगर आप मान लो कि सेकंड ईयर में हो, है ना, तो आपको 2 साल तैयारी करनी है, तो आप 8 महीने वाला लो, इसमें आपको 16 महीने की वैलिडिटी मिल जाएगी। तो इसमें जो डिस्काउंट कोड आपको यूज़ करना है, जब आप इसको बाय नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपको डिस्काउंट के अंदर लगाना है एस एट टू नाइन। बाकी आपको बैच से रिलेटेड या कोई और गाइडेंस आपको चाहिए हो, आपको चीज़ें नहीं समझ में आ रही हो, कहाँ से शुरू करें, क्या करें, तो आप लोग जो है यहाँ पर मुझे एक मेल ड्रॉप कर दीजिएगा, मैं आपको इसके लिए गाइड कर दूंगा। Amit dot Sharma at the rate Adda247 dot com. और बाकी आप लोग किसी भी वे में पढ़ें, किसी भी तरीके से पढ़ें, किसी भी प्लेटफॉर्म मतलब किसी भी फॉर्म में पढ़ें, चाहे आप यूट्यूब से, पेड से, बुक से, कहीं से भी पढ़ें, लेकिन आप लोगों को एक कंसिस्टेंस, कंसिस्टेंसी बनानी पड़ेगी, क्योंकि आपको कंसिस्टेंसी बना के प्रॉपर प्लान बनाना है कि आप कितने महीने में क्या करोगे, सारी चीज़ें दिमाग में सेट होनी चाहिए। पहले सिलेबस ऐसे कंप्लीट करना है, इतने महीने में रिवीजन होगा, फिर आपका मॉक टेस्ट होगा। फर्स्ट अटेम्प्ट में आप लोग बढ़िया एलएलबी का कॉलेज निकाल दोगे। उसके बाद 3 साल एलएलबी करने के बाद हो सकता है वहीं से आपका प्लेसमेंट हो जाए, या आपके पास में, अ, प्राइवेट प्रैक्टिस करना, कॉरपोरेट, अ, जो है लॉयर बनना, या फिर गवर्नमेंट के बहुत सारे ऐसे जॉब्स हैं जो जि-, जिसके लिए आप तैयारी कर सकते हो, आरजेएस के लिए, पीएसयू के लिए, या फिर आप लोग लीगल ऑफिसर जहाँ जहाँ भी, अ, रिक्वायरमेंट होती है वहाँ वहाँ आप जा करके उनकी तैयारी कर सकते हो। तो एक बेस्ट ऑप्शन होता है आपका एलएलबी करने का। तो किसी प्रकार की आपको कोई और गाइडेंस चाहिए हो तो आप मुझे मेल ड्रॉप कीजिएगा और मैं आप लोगों को यहाँ पर चीज़ों में गाइड कर दूंगा, है ना। चलो, थैंक यू, शुक्रिया, धन्यवाद।